हेलो दोस्तों, this is Prem Sodani coming up with the next session of our News Simplified. और आज के न्यूज़ सिंप्लीफाइड में हम बात करने वाले हैं Sea cucumbers की। Sea cucumbers जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं और खास करके India ने इनके लिए वर्ल्ड का फर्स्ट कंजर्वेशन Reserve बनाया था। और ये कहाँ पे बनाया है, क्यों Sea cucumber इंपॉर्टेंट है, तो सबसे पहले न्यूज़ देख लेते हैं। न्यूज़ क्या है? न्यूज़ ये है कि इंडियन कोस्ट गार्ड ने लगभग आठ करोड़ रुपए की कीमत के जो है कंसाइनमेंट्स को सीज किया है जो Sea cucumber से भरे हुए थे और खास करके ये चाइना एंड साउथ ईस्टर्न के जो कंट्रीज हैं वहां पे स्मगल किए जा रहे थे। क्यों किए जा रहे थे, क्या इनकी इंपॉर्टेंस है वो जान लेते हैं पहले। सबसे पहले Sea cucumbers होते क्या हैं, तो ये एक तरह के इन्वर्टिब्रेट्स होते हैं और ये सी फ्लोर में पाए जाते हैं। तो ध्यान रखना, सी फ्लोर में जो भी पाए जाते हैं उन्हें बेंथो या बेंथिक एनिमल्स बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। दूसरा, ये जो है ट्रॉपिकल रीजन्स में पाए जाते हैं, तो इंडियन ओशियन हो गया, चाहे वो पैसिफिक ओशियन हो गया, तो इंडो पैसिफिक में स्पेशली ये बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, राइट। और इन्हें कुकुम्बर क्यों बोला जाता है, because इनकी अगर आप शेप देख रहे हैं तो वो कुकुम्बर शेप है, इसलिए इन्हें Sea cucumber कहा जाता है। ओके, अब इनकी सिग्निफिकेंस जान लेते हैं, क्यों ये इतने इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले अगर बात करें तो ये जो Sea cucumber है वो सी डस्ट या फिर सी वेस्टेज जो होती है उस पर फीड करते हैं, यानी कि ये आ, ये वेस्टेज पे खाते हैं, वेस्टेज खाते हैं, ये इनका फीड है। इसके बाद जब ये खा के बाई प्रोडक्ट्स जो इनके रिलीज करते हैं, जो भी बाई प्रोडक्ट्स हैं रिलीज होते हैं, उनमें सबसे ज़्यादा कार्बोनेट होता है, राइट। यानी कि सी डस्ट का सीधा आप कन्वर्जन देखें तो कार्बोनेट्स में कन्वर्ट कर रहे हैं, एंड ये कार्बोनेट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कोरल्स के लिए, because corals का जो शेल होता है that is made up of carbonate, and this carbon ion is very important for that shell making for the corals, ठीक है। तो कोरल्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो फर्स्ट है that is the important and integral part of coral ecosystem, यानी कि कोरल को सर्वाइव करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा आपने देख लिया, क्योंकि ये सी डस्ट या सी वेस्टेज पे फीड करते हैं, that's why they are also termed as garbage collectors, यानी बहुत क्लीनिंग मैकेनिज्म भी करते हैं। इसके बाद आपने देखा कि इनके जो बाई प्रोडक्ट थे उसमें काफी इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स रिलीज होते हैं। यहाँ पे हमने सिर्फ कार्बोनेट की बात की, अदर इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स भी रिलीज होते हैं, that's why they are known as recycle nutrients, ठीक है, राइट, रिसाइकलिंग न्यूट्रिएंट में भी इनका रोल आ जाता है, राइट। सो ये तो है इनकी इंपॉर्टेंस। अब बात करें अगर चाइना एंड जो साउथ ईस्ट एशिया है उन कंट्रीज में ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, because चाइनीज जो मेडिसिन हैं उनमें इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसके साथ ही एज ए सी फूड उन कंट्रीज में इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो Chinese medicine plus sea food इसमें यूज होने के कारण ये बहुत ज़्यादा इलीगली ट्रेडेड एक स्पीसी है। उसके बाद ये बहुत ही कीमती भी है, ठीक है, इसके बहुत बड़े इलीगल कंसाइनमेंट्स जाते रहते हैं, तो ये है इसकी इंपॉर्टेंस। अब हम बात करें इसके Status की बात करें, उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि this is the area of Indian Ocean जिसमें ये बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। तो गल्फ ऑफ मन्नार, पाक बे हो गया आपका, ये लक्षद्वीप वाला साइड हो गया, तो इस ओशियन में बहुत ज़्यादा आपके Sea cucumber पाए जाते हैं, ध्यान रखना। एंड श्रीलंका के जो फिशरमैन्स हैं वो भी कई बार India के वाटर्स में आके इसकी स्मगलिंग करते हैं, इनको कैप्चर करते हैं और स्मगल करते हैं। ये सारा इनके बारे में। अब हम बात करते हैं इसकी Status क्या है। तो IUCN की अगर रेड लिस्ट को देखा जाए तो उसमें आपने देखा होगा क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड, इस तरह से सारी जो स्पीसीज हैं उनका क्लासिफिकेशन किया जाता है। तो इसमें जो ब्राउन Sea cucumbers होते हैं वो एंडेंजर्ड हैं, आपको याद रखना है, राइट। ओनली ब्राउन की बात कर रहा हूं मैं, ब्लैक एंड ब्लू जो है वो इसके बारे में अगर बात करें तो ये दोनों एंडेंजर्ड नहीं है। इसके बारे में तो डेटा सफिशिएंट नहीं है हमारे पास कि क्या Status है, जबकि ब्लैक वाला जो है वो नियर थ्रेटन्ड में आता है, तो इसलिए इनके बारे में ज़्यादा नहीं पूछेंगे आपसे। ब्लू सॉरी ब्राउन वाले का आपको ध्यान रखना है, एंडेंजर्ड है। इसके बाद आप ध्यान रखना Wildlife Protection Act of 1972 जो India में uh, 1972 में लाया गया, इसमें छह शेड्यूल हैं और इसमें शेड्यूल्स में जो स्पीसीज हैं उनको प्रोटेक्शन दिया जाता है। एंड जो schedule वन में मेंशन होते हैं उन्हें एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन मिलता है, ध्यान रखना, हाईएस्ट डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन रहता है उनके पास। तो इसमें जैसे बहुत ही इंपॉर्टेंट एनिमल्स जैसे टाइगर हो गया, तो टाइगर को इसी में रखा हुआ है, यानी कि बहुत ज्यादा एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन मिला हुआ है टाइगर को। इन the same way जो Sea cucumbers हैं वो भी इसी schedule वन में मेंशन्ड है, यानी अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि the same security of protection और degree of protection is provided to the tiger and the sea cucumbers, yes ये करेक्ट है, ठीक है, ध्यान रखना। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि India ने वर्ल्ड का फर्स्ट कंजर्वेशन एरिया बनाया था जो Sea cucumbers के लिए बनाया था इन 2020, राइट। एंड इसके बारे में अगर आप देखेंगे तो that is K K Mohammed Koya sea cucumber conservation reserve, और ये बनाया था लक्षद्वीप में। लक्षद्वीप में आपको कहीं ये आइलैंड दिख रहा होगा, that is Cheria Pani and Kalpeni. तो चेरिया पानी जो रीफ ग्रुप्स हैं यहाँ पे इसको बनाया गया है, तो that is very very important. अगर थोड़ा सा यहाँ पे अगर मैपिंग की आप बात कर लें तो ये कैल कालपेनी एंड जो सुहेली रीफ है इनके बीच में है आपका नाइन डिग्री चैनल, ध्यान रखना, जो सेपरेट करता है मिनिकॉय ग्रुप ऑफ आइलैंड्स को इन दोनों ग्रुप से, सुहेली रीफ एंड ये वाला कालपेनी, राइट। और जो एट डिग्री चैनल है ये ध्यान रखना, ये मालदीव से सेपरेट करता है India की टेरिटरी को, राइट। सो ये था आपका डॉक्टर के के मोहम्मद को, Koya sea cucumber conservation reserve जो लक्षद्वीप में बना है। आप ध्यान रखना लक्षद्वीप में भी इनकी काफी ज्यादा इलीगल पोचिंग की जाती थी, इनको कैप्चर करके स्मगल किया जाता था, इसके चलते हुए ही ये कंजर्वेशन Reserve बनाया गया और यहाँ पे काफी सारा प्रोटेक्शन इनको दिया गया है, राइट। I hope आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर ऐसा है तो हम इन सभी प्लेटफॉर्म पे आपके लिए मौजूद हैं, आप हमसे वहां पे कनेक्ट हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं। Thank you very much for watching this video.
Current Affairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.